आज की इस वीडियो में पढ़ेंगे डिफरेंट टाइप्स के मेज़रमेंट्स को, जैसे कि डिफरेंट टाइप्स की क्वांटिटीज़ होती हैं उनको मेज़र कैसे करते हैं, किन इंस्ट्रूमेंट की हेल्प से करते हैं। तो पहले पढ़ते हैं हम लोग फ़िज़िकल मेज़रमेंट के बारे में। जो फिज़िकल क्वांटिटीज़ होती हैं उनको कैसे मेज़र करते हैं। तो देखिए फ़िज़िकल क्वांटिटीज़ में कौन-कौन सी क्वांटिटीज़ आती हैं, जैसे कि आपका लेंथ हो गया, हाइट हो गया, डेप्थ हो गया, कर्वेचर क्या बन रहा है, मतलब कि एंगल कितना है, आ, या फिर आपका जो हो गया कोई टेपर पार्ट है उसका मेज़रमेंट कैसे करना है और उसकी डायमेंशंस क्या-क्या हैं। और उसके बाद पढ़ना है कि गियर मेज़रमेंट कैसे करते हैं, थ्रेड का मेज़रमेंट कैसे करते हैं। देन देखिए लेंथ में अगर कोई भी चेंज आता है, उसमें कोई मेज़रमेंट करना होता है तो उसके लिए हम वर्नियर कैलिपर्स का यूज़ करते हैं या फिर स्क्रू गेज का यूज़ करते हैं या जो स्केल्स होती हैं उनका यूज़ करते हैं। तो उनको हमने पिछले वीडियोज़ में पढ़ा हुआ है। तो आज के वीडियोज़ में पहले पढ़ते हैं कि अगर कोई टेपर पार्ट है तो उसका मेज़रमेंट कैसे करना है। टेपर पार्ट का मेज़रमेंट, देखिए टेपर पार्ट होता क्या है। टेपर पार्ट कुछ इस तरह का होता है। ये मान लीजिए इसका एक्सिस है, ये एक कोई कोनिकल शेप का होता है। अगर आप इसको यहाँ तक एक्सटेंड कर दें, आपका पार्ट तो ये है, हमने इसको एक्सटेंड कर दिया, यहाँ पर जो एंगल बनता है इसको बोलते हैं कोनिसिटी, क्योंकि ये कोन के टाइप का बन रहा है तो ये इसकी होगी कोनिसिटी। इसी के बेस पर हम इसी के बेस पर हम डिफाइन करते हैं कि इसका जो टेपर पार्ट है वो किस तरह से है। तो यहाँ पर ये जो एंगल होता है ये क्या होता है, यहाँ पर देखिए इसका जो लार्ज पार्ट होता है उसकी उसकी डाया दी गई होती है कुछ डी, कैपिटल डी मान लीजिए, और यहाँ पर मान लीजिए जो स्मॉलर डाया है इसका ये स्मॉल डी है, और यहाँ पर जो इसकी लेंथ है या हाइट जो कुछ भी बोल लें ये लेंथ एल है। तो जो एंगल होगा वो क्या होगा, तो यहाँ पर जो एंगल होगा, हम अगर यहाँ पर टेन थीटा निकालें तो टेन थीटा बराबर क्या होता है, नॉर्मल डिवाइडेड बाई बेस। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं, तो यहाँ पर अगर आप इस पूरे को एक ट्रायंगल माने और मान लीजिए ये लेंथ कुछ एल डैश है, तो ये जो पूरे ट्रायंगल के लिए आपका टेन थीटा होगा ये क्या होगा, इसका ये डिस्टेंस, ये नॉर्मल और ये डिवाइडेड बाई बेस क्या हो जाएगा, डी बाई टू, और जो इसका पूरा बेस है ये क्या है, एल प्लस एल डैश। और सेम एंगल आप इसी अगर छोटे वाले ट्रायंगल के लिए निकालें तो वो भी इसी के इक्वल होगा टेन थीटा के। ये क्या होगा, ये जो आपका ये वाला पार्ट है ये कितना है, डी बाई टू है और डिवाइडेड बाई एल डैश। तो देखिए यहाँ पर हमें कैपिटल डी भी पता है, स्मॉल डी भी पता है, एल भी पता है, पता नहीं है तो केवल एल डैश। तो इसको फाइंड आउट कर लेते हैं कैसे निकालेंगे। यहाँ पर सबको हम इन्वर्स कर देते हैं।
यहाँ पर हो गया आपका, देखिए दोनों तरफ डिवाइडेड बाई टू है तो वो कैंसिल आउट हो जाएगा। यहाँ पर भी इस तरह से कुछ आएगा, L dash by small D, यहाँ पर आप मल्टीप्लाई कर दीजिए इसको यहाँ पर और इसको यहाँ पर, तो क्या हो गया D L plus D L dash equals to D L dash. यहाँ पर एल डैश को एक तरफ कर लीजिए, कॉमन लीजिए, तो क्या आ जाएगा D minus D, L dash की वैल्यू आ जाएगी D L divided by D minus D. अब यहाँ पर आप किसी भी इक्वेशन में रख दीजिए एल डैश की वैल्यू, यहाँ पर देखिए सिंपल है तो यहाँ पर हम रख देते हैं D by two divided by D L divided by D minus D. यहाँ पर देखिए डी से डी कैंसिल आउट हो जाएगा, क्या बचेगा D minus small D minus D by two L. यहाँ पर आप देखिए कुछ यहाँ पर इस तरह से आएगा डी माइनस डी, यहाँ पर देखिए आप इस तरह से था तो ये यहाँ पर इस तरह से होगा। तो ये जो आपके आ गया ये टेन थीटा आ गया, इसको एक कांस्टेंट से रिप्रेजेंट करते हैं, कांस्टेंट वैल्यू होती है ये, जिसको हमने अभी कोनिसिटी पढ़ा था। तो अब तो ये हो गया कि हमें अगर, अ, कोई टेपर पार्ट का कोई मेजरमेंट करना है तो हम उसमें के की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं, टेन थीटा की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं। तो इस टेन थीटा को फाइंड आउट करने की कितनी मेथड्स हैं उनको पढ़ते हैं। देखिए टेन थीटा को फाइंड आउट करने की जो आपका हमने कोनिसिटी पढ़ा था, इसको मेज़र करने के लिए बहुत बहुत सारी मेथड हैं। हम इसमें केवल दो मेथड्स के बारे में पढ़ेंगे। एक तो ये कि डायल गेज से कैसे इसको मेज़र करते हैं, आ, लिख सकते हैं इसको taper measurement via dial gauge. ये आपका कोई टेपर पार्ट है, यहाँ पर इसकी जो, अ, डायमीटर दिया गया है वो स्मॉल डी है और लार्ज पार्ट का आपके कैपिटल डी है। तो देखिए कोनिसिटी का फार्मूला भी हमने क्या निकाला था, D minus D divided by two L, ये जो लेंथ होती है। तो यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग, पहले यहाँ पर डायल गेज से चेक करेंगे और फिर यहाँ पर डायल गेज से चेक करेंगे। कैसे चेक करेंगे, यहाँ पर देखिए डायल गेज के लिए एक स्टैंड होता है, इस तरह का कुछ इसका स्टैंड होता है। यहाँ पर आपका ये जो डायल गेज होता है ये फिक्स्ड होता है, ये इसका प्लंजर होता है। प्लंजर को हम लोग पहले यहाँ पर किसी भी इसके पार्ट पर, जो पहले लार्ज वाला पार्ट है उस पर टच कराएंगे, उसके बाद इसको इस वाले पार्ट पर टच कराएंगे। जैसे कि ये आपका यहाँ पर कुछ ये टेपर पार्ट है, तो पहले हम लोग यहाँ पर इसको चेक करेंगे। तो यहाँ पर क्या करेंगे, इस टेपर पार्ट को फिक्स्ड रखेंगे और ये जो आपका डायल गेज है इसको हर पॉइंट पर इसके मूव कराएंगे। पहले बड़े वाले पार्ट पर मूव कराएंगे तो कुछ रीडिंग देगा, और उसके बाद इस छोटे वाले पार्ट पर जैसे ही यहाँ पर ये पहुँचेगा तो वहाँ पर ये कुछ रीडिंग देगा। दोनों की रीडिंग का जो डिफरेंस होगा वही आपकी वैल्यू डी माइनस डी होगा। उसके बाद आप इसकी हाइट को मेज़र करेंगे तो इस तरह से आपको ये वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगी, ये वैल्यू, और आप कोनिसिटी की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। ये तो हो गया कि अगर हम डायल गेज से चेक कर रहे हैं। एक हम लोग रोलर का इस्तेमाल करते हैं टेपर मेज़रमेंट करने के लिए, कोनिसिटी फाइंड आउट करने के लिए। इसके लिए क्या करते हैं, देखिए यहाँ पर टेपर पार्ट को हम कुछ इस तरह से रखते हैं। ये हमारा हो गया टेपर पार्ट और ये यहाँ पर बेस है। एक रोलर यहाँ पर रखते हैं और एक रोलर यहाँ पर रखते हैं और इसकी बीच की जो डिस्टेंस होती है इसको मेज़र करते हैं। ये डिस्टेंस मान लीजिए आ गई कुछ एम वन। फिर अब इसके इस वाले पार्ट को जो हमने इस तरह रखा था, अब इसको आ, इसको अपोजिट साइड से रखते हैं, इस साइड से। तो इस साइड से रखेंगे तो किस तरह से हो जाएगा आपका, कुछ इस तरह से हो जाएगा ये। यहाँ पर फिर यही रोलर्स रखेंगे और इनके बीच की डिस्टेंस फाइंड आउट करेंगे। ये मान लीजिए कुछ डिस्टेंस आ रही है एम टू, तो एम वन बड़ी डिस्टेंस होगी और एम टू छोटी डिस्टेंस होगी। और ये जो आपका M two minus M one minus M two होगा, यही डिफरेंस आपका डी माइनस डी दिखाएगा, बिकॉज ये डिस्टेंस जो होगी ये कैपिटल डी होगी और ये डिस्टेंस है आपकी डी। तो इस तरह से इसका जो डिफरेंस होगा वही डिफरेंस इसका होगा और आप इसकी हाइट फाइंड आउट कर लेंगे। तो इस तरह आपको कोनिसिटी की वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगी, कुछ इस तरह से ये आ जाएगी कोनिसिटी की वैल्यू, आपके टेपर पार्ट का मेज़रमेंट हो गया। तो यहाँ पर हमने पढ़ लिया कि टेपर पार्ट अगर कोई हो उसके लिए इस तरह से मेज़र करते हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट पढ़ते हैं एंगल का मेज़रमेंट कैसे करते हैं। देखिए एंगल मेज़र करने के लिए एंगल मेज़रमेंट एंगल मेज़रमेंट के लिए यहाँ पर हम लोग तीन डिवाइसेस का यूज़ करके पढ़ेंगे। एक है आपका साइन बार और एक है आपका स्प्रिट लेवल मेथड से किस तरह से मेज़रमेंट करते हैं, और एक पढ़ेंगे ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट, इससे किस तरह से मेज़र करते हैं। यहाँ पर ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट में पढ़ेंगे हम लोग ऑटोकोलीमीटर के बारे में। ऑटोकोलीमेटर, देखिए साइन बार क्या होती है पहले इसको देखते हैं। देखिए साइन बार में एक इस तरह का ब्लॉक होता है, इस तरह की साइज़ का, यहाँ पर दो रोलर्स लगे होते हैं। अब मान लीजिए हमारे पास ये एक इस तरह का कोई वर्क पीस है, ये कुछ एंगल पर है, आप देख रहे हैं। इस एंगल को हमें मेज़र करना है, तो किस तरह से मेज़र करेंगे। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये आपका वर्क पीस हो गया और ये आपका होता है साइन बार। तो किस तरह से मेज़र करेंगे, साइन बार का देखिए ये वाला जो सरफेस होता है ये बिल्कुल स्मूथ होता है, इसको यहाँ पर हम कुछ इस तरह से रख देंगे। यहाँ पर आपकी रोलर्स है और ये जो होती है ये आपका बेस है और यहाँ पर स्लिप गेजेस लगे होते हैं, इसी के ऊपर ये आपका रोलर फिक्स होता है। स्लिप गेजेस क्या होते हैं, जैसे कि एक हम लोग स्टैंडर्ड बना लेते हैं कि इस साइज तक हमें यहाँ पर रखना है और इसको चेंज भी कर सकते हैं, इसकी हाइट को घटा बढ़ा सकते हैं, तो यहाँ पर स्लिप गेजेस रखते हैं।
उसके बाद स्लिप गेज की पोजीशन को एडजस्ट करते हैं। एडजस्ट तब तक करते हैं यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर हम लोग एक डायल इंडिकेटर लगाते हैं। डायल इंडिकेटर के इसके डायल इंडिकेटर से यहाँ पर हर एक पॉइंट पर चेक करते हैं कि कितना डेविएशन आ रहा है। अब देखिए डायल इंडिकेटर से इस वर्क पीस के हर पोजीशन पर चेक करते हैं, देखते हैं कितना वेरिएशन आ रहा है। और इस वेरिएशन को रिमूव करने के लिए यहाँ पर स्लिप गेज की डिस्टेंस को चेंज करते रहते हैं और उस पॉइंट तक चेंज करते हैं जब तक कि ये वर्क पीस पर जो आपने डायल इंडिकेटर रखा हुआ है जब तक इसकी रीडिंग ज़ीरो ना हो जाए। तो इससे क्या हो जाएगा, इससे ये जब आपका ये जो सरफेस है ये बिल्कुल एक एंगल पर यहाँ पर हॉरिजॉन्टल से ज़ीरो एंगल पर हो जाएगा, तो उसके अकॉर्डिंग हमें ये डिस्टेंस पता चल जाएगी, ये हाइट जो है। और इसके बाद ये जो साइन बार होता है इसकी आपको ये दिया होता है इसकी लेंथ। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं साइन थीटा का अगर आप फार्मूला लगा दीजिए तो यहाँ पर आपको स्लिप गेज की हाइट पता है और साइन बार की लेंथ पता है, नॉर्मल डिवाइडेड बाई आपकी ये लाइन, तो ये हो जाएगा एच बाई एल। तो इस तरह से आप साइन बार से अगर किसी वर्क पीस का आपको एंगल निकालना है, कितने एंगल पर ये है, तो इस तरह से आप इसको फाइंड आउट कर सकते हैं। अब दूसरा देख लेते हैं स्पिरिट लेवल मेज़रमेंट। इस मेथड में क्या करते हैं, यहाँ पर देखिए एक वुडन ब्लॉक होता है और इस वुडन ब्लॉक में एक ग्लास की ट्यूब होती है। ये एक आर्क की शेप में होती है, एक कर्व्ड ट्यूब होती है। एक वुडन ब्लॉक है और इस पर एक कर्व्ड ट्यूब लगी हुई है और इस ट्यूब में एक लो विस्कोसिटी का फ्लूइड भरते हैं, मतलब जो बिल्कुल थिन कोई फ्लूइड हो, हल्का सा कोई फ्लूइड हो, बहुत गाढ़ा ना हो, तो यहाँ पर इसको भरते हैं और इसके बाद एक एयर बबल यहाँ पर इंसर्ट कर देते हैं। तो क्या होगा, जैसे ही इसकी पोजीशन में कोई चेंज आएगा, जैसे यहाँ पर अगर किसी ये बेस पर रखा है और बेस किसी एंगल पर नहीं है, तो ये जो आपका एयर बबल होगा ये बिल्कुल इसके मिडिल में होगा। और ये जो आपका कर्व्ड ट्यूब है ना, इस पर मार्किंग की होती है, ये डिवाइड होता है, मतलब पार्ट्स में डिवाइड होता है ये 2.5 पॉइंट mm के पार्ट्स में, या अदर भी इसमें वेरिएशंस आते हैं, उन पार्ट्स में ये डिवाइड होता है। तो जैसे ही आपको कोई एंगल मेज़रमेंट करना है, जैसे ये आपके पास कोई इस तरह की बॉडी है, यहाँ पर देख रहे हो ये कुछ इंक्लाइंड है, तो जैसे ही आप यहाँ पर इस स्पिरिट लेवल को रखेंगे, यहाँ पर आपने इसको ऐसे रखा, तो यहाँ पर जो एयर बबल होगा ना आपका, ये अपनी पोजीशन से मूव करेगा और जितना मूव करेगा उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर स्केल बनी होती है, तो उसके अकॉर्डिंग आप चेक कर सकते हैं कि कितना एंगल जो है इसके आपके वर्क पीस का है, ये कितने इंक्लिनेशन पर है। तो कुछ इस तरह से एंगल मेज़रमेंट करते हैं स्पिरिट लेवल से। अब उसके बाद नेक्स्ट पढ़ते हैं ऑप्टिकल मेथड से कैसे यूज़ करते हैं ऑटो कोलीमेटर। देखिए ऑटो कोलीमेटर का हम लोग केवल प्रिंसिपल पढ़ लेते हैं, किस प्रिंसिपल पर ये वर्क करता है। देखिए ऑटो कोलीमेटर में एक कोलीमेटिंग लेंस होता है। ये क्या करता है, जैसे कि हम लोग एक लाइट सोर्स का यूज़ करते हैं जहाँ से लाइट आ रही हो, और यहाँ पर हम लोग एक स्केल भी लगा दिए। अब ये लाइट सोर्स इस कोलीमेटिंग लेंस पर पड़ रही है इस तरह से, और इसके बाद कोलिमेटिंग लेंस क्या करेगा, ये, ये जो आपकी लाइट रेज आ रही हैं इनको पैरेलल डायरेक्शन में कर देगा कुछ इस तरह से। और ये एक जो होता है रिफ्लेक्टर सरफेस होता है उस पर पड़ती हैं, रिफ्लेक्टर सरफेस। रिफ्लेक्टर सरफेस से ये रिफ्लेक्ट होके, जैसे कि आपका अभी लाइट सोर्स था, यहाँ से लाइट रेज आ रही थी, यहाँ पर पहुँच गई रिफ्लेक्टर पर। अब रिफ्लेक्टर क्या करेगा, इसको रिफ्लेक्ट करेगा तो इसी जिस डायरेक्शन से आई थी, जिस वे से आई थी, जिस पाथ से आई थी, ये उसी डायरेक्शन में लौट जाएंगी इसी फोकस पर, अगर रिफ्लेक्टर अपनी ही पोजीशन पर है तो। लेकिन यहाँ पर अगर रिफ्लेक्टर की पोजीशन में थोड़ा सा भी चेंज आता है तो उसकी वजह से क्या होगा, यहाँ पर जो फोकस आपका हो रहा था, ये जो लाइट दोबारा जा रही थी, तो जैसे ही आप यहाँ इसकी पोजीशन में चेंज करेंगे, जैसे आपने मान लीजिए कुछ इस तरह का चेंज किया, तो यहाँ पर देखिए लाइट तो इसी तरह से आ रही है, लेकिन अब ये रिफ्लेक्ट होके कैसे जाएगी, ऐसे जाएगी, यहाँ पर इस लेंस पर ऐसे पड़ेगी। और उसके बाद अब ये लेंस क्या करेगा, इनको किसी दूसरे पॉइंट पर फोकस करेगा इस तरह से। यहाँ पर देख रहे हैं ये जो फोकस का पॉइंट होगा ये चेंज हो जाएगा, और इस चेंज को हम लोग मेज़र कर लेते हैं। यहाँ पर माइक्रोमीटर यूज़ करते हैं या अदर कोई डिवाइस। यहाँ पर आप देख रहे हैं डिस्प्लेसमेंट के फॉर्म में आ गया आपका एंगल, और इसको हम लोग आसानी से मेज़र कर सकते हैं। तो यहाँ तक हमने पढ़ लिया कि अगर टेपर मेज़रमेंट करना उसको कैसे करते हैं, एंगल मेज़रमेंट कैसे करते हैं। अब इसके बाद पढ़ते हैं थ्रेड मेज़रमेंट कैसे करना है। थ्रेड मेज़रमेंट, देखिए थ्रेड क्या होती है, जैसे आप स्क्रू देखा होगा आपने, तो स्क्रू पर कुछ इस तरह से इसके सरफेस पर ये थ्रेड्स कटी होती हैं, इसको बोलते हैं थ्रेड। ये आपका कोई स्क्रू है, और देखिए अगर स्क्रू के बाहर की तरफ कोई थ्रेड बना हुआ है तो इसको बोलते हैं एक्सटर्नल थ्रेड। अदरवाइज़ अगर किसी होल के फॉर्म में है ये, यहाँ पर देख रहे हैं आप ये होल है एक, और होल के अंदर जो है ये थ्रेड्स कटे हुए हैं तो इसको बोलेंगे इंटरनल थ्रेड्स। तो देखिए थ्रेड की कुछ टर्मिनोलॉजीज़ को पढ़ लेते हैं जिनको हमको मेज़र करना है। जैसे कि ये थ्रेड कुछ इस तरह से होता है। अब यहाँ पर आप देखिए इसको अगर आप और बढ़ा दें इसी लाइन को, ये एक लाइन के फॉर्म में है, इंक्लाइंड लाइन है, तो यहाँ पर ये मीट करेगा, और ऐसे ही यहाँ पर आपका ये कोई बेस लाइन होगा और इसके अकॉर्डिंग ये नीचे भी इस तरह से होगा, इसको भी आप मीट कर सकते हैं। तो ये वाला पॉइंट जो होता है इसको आप इस वाले पॉइंट से मिला दें, जैसा ही नीचे पॉइंट बनेगा आपका, तो ये होगा मेजर डाया, और इस वाले पॉइंट से अगर आप इस वाले पॉइंट को मिला दें तो ये होगा माइनर डाया। इसके बाद देखिए पिच क्या होती है। पिच के लिए यहाँ पर जिस, जिस थ्रेड का यहाँ पर आप फ्रंट लेंगे उसी के बाद उसका एडजेसेंट वाला फ्रंट लेंगे, जैसे यहाँ पर इसका फ्रंट था फिर उसके बाद ये फ्रंट, तो इनकी जो बीच की डिस्टेंस होगी ये होगी आपकी पिच।
ये पिच क्या होती है? एडजेसेंट पॉइंट के बीच की डिस्टेंस होती है, थ्रेड्स के एडजेसेंट पॉइंट के बीच की डिस्टेंस। यहाँ पर आप देखो इसका फ्रंट, फिर इसका फ्रंट, या फिर आप बैक देखना चाहते हो तो ये इसका बैक, उसके बाद ये इसका बैक, तो ये डिस्टेंस भी हो जाएगी आपकी पिच। अब यहाँ पर देखिए हमें मेज़र क्या करना होता है। थ्रेड मेज़रमेंट में आ, हम मेजर डाया मेज़र करते हैं थ्रेड का, माइनर डाया मेज़र करते हैं, जो यहाँ पर हमने पढ़ा माइनर डाया। और उसके बाद हम लोग पढ़ते हैं कि पिच कैसे मेज़र करते हैं। तो देखिए मेजर डाया मेज़र करने के लिए यहाँ पर वर्नियर कैलिपर का यूज़ किया जाता है, माइक्रोमीटर या फिर स्क्रू गेज हो गया आपका, उससे मेज़र करते हैं। सेम एज जो माइनर डाया है उसके लिए भी हम लोग थ्रेड माइक्रोमीटर का यूज़ करते हैं। और पिच मेज़र करने के लिए यहाँ पर कई टाइप्स के गेज होते हैं। तो यहाँ पर हम लोग जो गेज यूज़ करते हैं पिच यूज़ कर, पिच फाइंड आउट करने के लिए, ये होता है आपका थ्रेड पिच गेज। ये देखिए किस शेप का होता है, जैसे ये आपका इस तरह का थ्रेड होता है तो यहाँ पर ये इस तरह के गेजेस होते हैं इस तरह से, और ऐसे ही डिफरेंट टाइप्स के गेजेस होते हैं, इन पर नंबर्स लिखे होते हैं। आप ये गेज को ले जाते हो और इस पर मैच करते हो, जो गेज मैच हो जाता है उसके अकॉर्डिंग हमें इस पर वैल्यूज़ लिखी होती हैं उस पिच की, तो उसके अकॉर्डिंग हमें फाइंड आउट हो जाता है कि उस थ्रेड की पिच क्या है। ये आपका थ्रेड है और ये आपका गेज है। तो, तो देखिए गेज को यहाँ पर ले जाते हैं तो जो भी गेज मैच हो जाता है, ये तो पहला गेज है, ऐसे ही डिफरेंट टाइप्स के गेज होते हैं, ये एक डिवाइस पर लगे होते हैं कुछ इस तरह से। देखिए यहाँ पर ये पहला गेज, दूसरा गेज, तीसरा, ऐसे नंबर्स ऑफ गेजेस लगे होते हैं। तो डिफरेंट टाइप्स के गेजेस को यहाँ पर ले जाते हैं, ऐसे ही गेजेस होते हैं, मैच करते हैं और इन गेजेस पर नंबर्स लिखे होते हैं, उसके अकॉर्डिंग हमें पिच फाइंड आउट हो जाती है। तो ये तो हो गया हमारा थ्रेड मेज़रमेंट। अब इसके बाद पढ़ते हैं कि गियर का मेज़रमेंट कैसे करते हैं। नेक्स्ट है आपका गियर मेज़रमेंट। तो देखिए गियर में हम क्या क्या मेज़र करते हैं उसको पढ़ लेते हैं। देखिए गियर का एक टीथ कुछ इस तरह से होता है आपका, ऐसे ही नंबर ऑफ टीथ होते हैं, एक डिस्क पर बने होते हैं। और ये जो डिस्टेंस होती है ये होती है टूथ की थिकनेस, टूथ थिकनेस। और यहाँ से कहीं आपका पिच सर्कल जा रहा होता है, तो पिच सर्कल पर जो एडजेसेंट पॉइंट के बीच की डिस्टेंस होती है, यहाँ पर भी पिच होती है। जैसे ये आपका पहला टीथ है और ये आपका कहीं दूसरा टीथ है, तो ये हमने एक पॉइंट लिया और ये एक पॉइंट लिया, तो इनके बीच की जो डिस्टेंस होगी ये होगी पिच।
तो यहाँ पर देखिए गियर मेज़रमेंट में हम टूथ थिकनेस को फाइंड आउट करते हैं, पिच को फाइंड आउट करते हैं और ये जो आपका गियर टीथ है इसका प्रोफाइल क्या है इसको मेज़रमेंट करते हैं, इसको मेज़र करते हैं। तो गियर में हमें क्या-क्या मेज़र करना है, टूथ थिकनेस को मेज़र करना है, पिच को मेज़र करना है और जो टीथ की प्रोफाइल है, गियर की प्रोफाइल है, उसको मेज़र करना है, प्रोफाइल ऑफ टीथ। देखिए टूथ थिकनेस को मेज़र करने के लिए कैलिपर्स यूज़ किए जाते हैं, वर्नियर कैलिपर के ही टाइप का होता है ये बिल्कुल। यहाँ पर जो टूथ थिकनेस को फाइंड आउट करने के लिए जो वर्नियर कैलिपर यूज़ किया जाता है इसको बोलते हैं गियर टूथ वर्नियर कैलिपर। और पिच को फाइंड आउट करने के लिए जीस गियर मेजरिंग मेथड का यूज़ किया जाता है। और टूथ प्रोफाइल के लिए टूल मेकर्स माइक्रोस्कोप का यूज़ करते हैं। तो देखिए टूथ थिकनेस को फाइंड आउट करने के लिए यहाँ पर वर्नियर कैलिपर का यूज़ करते हैं। तो ये बिल्कुल वर्नियर कैलिपर के प्रिंसिपल पर बेस्ड होता है, जैसा कि हमने पहले पढ़ा हुआ है। और टूथ प्रोफाइल फाइंड आउट करने के लिए हम लोग टूल मेकर माइक्रोस्कोप का पढ़ते हैं, इसको भी हमने पहले पढ़ा हुआ है। और यहाँ पर जो पिच फाइंड आउट करने के लिए हम लोग मेथड यूज़ करते हैं ये होता है जीस गियर मेजरमेंट। तो इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं ये किस तरह से वर्क करता है। देखिए यहाँ पर जैसे आपको ये आपको टूथ दिया गया है, ये यहाँ पर आपको ये पिच दी गई है, इसी पिच को आपको फाइंड आउट करना है, इसकी डिस्टेंस को। तो इसके लिए क्या होता है, यहाँ पर जीस गियर मेज़रमेंट में यहाँ पर दो एनविल्स लगे होते हैं, एक एनविल को यहाँ पर टच करते हैं और दूसरे एनविल को यहाँ पर, उसके अकॉर्डिंग हमें वैल्यू मेज़र हो जाती है। यहाँ पर जो आपका एनविल लगा होता है ये होता है फिक्स्ड एनविल और दूसरा होता है मूवेबल एनविल। तो फिक्स्ड एनविल को फिक्स्ड कर देते हैं, उसके बाद मूवेबल एनविल को जहाँ तक हमें इसकी पोजीशन तक चेक करना है, जैसे ही यहाँ पर इस पॉइंट पर पहुँचता है तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर ये वैल्यू हम लोग पिच की फाइंड आउट कर लेते हैं। तो यहाँ तक हमने पढ़ लिया कि किसी भी फिजिकल quantity को कैसे मेज़र करते हैं, जैसे कि अगर कोई टेपर मेज़रमेंट है उसको कैसे करते हैं, या फिर आपका लेंथ डेप्थ हाइट हो गया उसके लिए वर्नियर कैलिपर माइक्रोमीटर का यूज़ करते हैं। और उसके बाद हमने पढ़ा कि एंगल को कैसे मेज़र करते हैं, थ्रेड को कैसे मेज़र करते हैं और गियर को कैसे मेज़र करते हैं। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे कि लिक्विड लेवल को कैसे मेज़र करते हैं और विस्कोमीटर को। तो पहले पढ़ते हैं लिक्विड लेवल का कैसे मेज़रमेंट करते हैं। लिक्विड लेवल मेज़रमेंट, देखिए लिक्विड लेवल मेज़रमेंट के लिए यहाँ पर तीन मेथड्स का यूज़ किया जाता है। एक है आपकी रेजिस्टिव मेथड, एक है कैपेसिटिव मेथड और एक है इंडक्टिव मेथड।
जैसा कि रेजिस्टिव मेथड कैपेसिटिव में कैपेसिटर और इंडक्टिव मेथड में इंडक्शन का कॉन्सेप्ट यूज़ होगा या इंडक्टर यूज़ होगा। तो रेजिस्टिव मेथड को देख लेते हैं ये किस तरह से, जैसे जैसे यहाँ पर कोई कंटेनर है, इसमें कोई फ्लूइड भरा हुआ है, कोई लिक्विड है, इसका हमें लेवल में जो इंक्रीमेंट होगा, इसका लेवल जैसे कि स्टैंडर्ड एक लेवल होगा कि कि यहाँ हमें इस लेवल तक इसकी वैल्यू फाइंड आउट है और इसके लेवल में कितना वेरिएशन हो रहा है उसको चेक करने के लिए यहाँ पर रेजिस्टिव मेथड का कैसे यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक हम लोग यू शेप की एक ट्यूब अटैच कर देते हैं और यहाँ पर इसमें मरकरी भरा होता है। तो जैसे ही इसके लेवल में कोई इंक्रीमेंट आएगा या डिक्रीमेंट आएगा या कोई डिक्रीज़ आएगा तो यहाँ पर ये जो आपका मरकरी का लेवल है इसमें चेंज आएगा। और यहाँ पर जैसे ये मरकरी लेवल है, फिर उसके बाद इसमें, फिर उसके बाद इस ट्यूब में डिफरेंट टाइप्स की यहाँ पर रॉड्स होती हैं। ये आपका यहाँ पर मरकरी का लेवल है, तो यहाँ पर डिफरेंट टाइप्स की यहाँ पर रॉड होती हैं डिफरेंट डिफरेंट हाइट्स पर। एक जैसे इस हाइट पर है, फिर दूसरी वाली यहाँ पर देखिए इस हाइट पर है, तीसरी वाली इस हाइट पर है, और ये रेजिस्टेंस से जुड़ी होती है, उसके बाद ये सर्किट बनाती हैं। यहाँ पर देखिए जैसे ये रेजिस्टेंस है कोई, ये अटैच होते हैं इस तरह से, और ये यहाँ पर कोई सर्किट बना हुआ है, ये बैटरी लगी हुई है, और यहाँ पर एमीटर लगा हुआ है जो कि इसकी रीडिंग को चेक कर रहा है, और ये जो आपके रेजिस्टेंस हो गए ये इस तरह से कनेक्टेड हैं। तो यहाँ पर देखिए जैसे ही लिक्विड के लेवल में कोई वेरिएशन आएगा तो यहाँ पर इसके मरकरी के लेवल में वेरिएशन आएगा, और जैसे ही मान लीजिए मरकरी का लेवल बढ़ा तो ये आपकी पहली रॉड से टच करेगा। फिर उसके बाद ये आप देखिए यहाँ पर ये इस तरह से कुछ अटैच है आपका, ये जो आपका रेजिस्टेंस वायर है। फिर जैसे ये दूसरी वायर से टच किया, यहाँ पर क्या हो जाएगा, शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। ये करंट जो होगा आपको रेजिस्टेंस से ना जाकर सीधे यहाँ पर शॉर्ट सर्किट से होकर जाएगा, तो उसकी वजह से यहाँ पर एमीटर की रीडिंग में चेंज आएगा। और यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका ये जो लिक्विड लेवल था उसकी हाइट में जितना वेरिएशन होता है ये आपको एमीटर की रीडिंग में शो होगा। तो कुछ इस तरह से होता है रेजिस्टिव मेथड में कि इसमें हम लिक्विड लेवल को एमीटर के फॉर्म में, करंट के फॉर्म में चेंज कर लेते हैं। कैपेसिटर में क्या होता है, कैपेसिटर मेथड में, कैपेसिटर मेथड में देखिए ये हमारे पास कोई एक लिक्विड है और इसकी हाइट में कितना इंक्रीमेंट हो रहा है, इसके लेवल में कितना इंक्रीमेंट हो रहा है, इसको इसको चेक करना है। तो यहाँ पर हम लोग दो प्लेट यहाँ पर इंसर्ट करते हैं और इसको जो है हम लोग कनेक्ट कर देते हैं बैटरी से। तो यहाँ पर ये एक सर्किट बन जाता है। तो देखिए यहाँ पर प्लेट्स लगी हुई है, तो कैपेसिटर है, कैपेसिटेंस का फार्मूला हमारे पास है epsilon naught A divided by D.
तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये जो होता है एरिया होता है, तो एरिया में तो कोई चेंज नहीं हो रहा है, और ये जो इस डिस्टेंस है डिस्टेंस में भी कोई चेंज नहीं हो रहा है। चेंज हो रहा है तो इसके लिक्विड लेवल में चेंज हो रहा है। तो लिक्विड लेवल में चेंज हो रहा है मतलब इसकी जो परमिएबिलिटी है उसमें चेंज हो रहा है। इसकी जो जब जैसे इसका लेवल बढ़ेगा तो इसके बीच का जो मीडियम है, जो कि डाई इलेक्ट्रिक मीडियम है, उसमें चेंज आएगा। उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर कैपेसिटेंस चेंज होगा, और जैसे ही कैपेसिटेंस चेंज होगा तो यहाँ पर बैटरी लगी होती है, एमीटर लगा होता है, एमीटर में रीडिंग शो होती है। तो इस तरह से हम लोग इंडक्टिव मेथड से भी लिक्विड लेवल का मेजरमेंट कर सकते हैं। इसके बाद लास्ट में पढ़ते हैं इंडक्टिव मेथड। इंडक्टिव मेथड कैसे काम करता है? इंडक्टिव मेथड क्या होता है? इंडक्टिव मेथड देखिए यहाँ पर जैसे एक कंटेनर है, यहाँ पर फ्लूइड भरा हुआ है, तो इसके अपर पार्ट में एक कॉयल लिंक कर देते हैं, यहाँ पर कॉइल्स लपेट देते हैं और एक लोअर पार्ट्स में कॉयल लपेट देते हैं, और इसको जो है यहाँ पर सीरीज़ में कनेक्ट कर देते हैं। एक रेजिस्टेंस होता है बीच में आपका, और यहाँ पर कॉयल के इस सिरे को और इस सिरे को यहाँ पर एक बैटरी से कनेक्ट कर देते हैं, यहाँ पर इनपुट प्रोवाइड करते हैं, एसी होता है ये। और ये जो आपका यहाँ पर आया इसको कनेक्ट कर देते हैं और यहाँ से एक वायर निकालते हैं, ये होता है आपका आउटपुट। तो क्या होगा, जैसे ही लिक्विड के लेवल में कोई इंक्रीमेंट आएगा तो यहाँ पर इसकी वजह से इंडक्टेंस चेंज होगा और इसकी वजह से आपको आउटपुट में चेंज मिलेगा। कैसे होगा, जैसे कि हमें इंडक्टेंस का फार्मूला पता है, एल इक्वल्स टू होता है mu naught N square A divided by L. यहाँ पर आप देखिए नंबर्स ऑफ टर्न्स में कोई चेंज नहीं हो रहा है, एरिया में कोई चेंज नहीं है, लेंथ में कोई चेंज नहीं है। चेंज है तो बस केवल म्यू नॉट में। म्यू नॉट क्या होता है, परमिएबिलिटी मीडियम की। यहाँ पर आप देख रहे हैं लिक्विड लेवल जो है ये आपका चेंज हो रहा है। और यहाँ पर एक और बात, यहाँ पर जो, अ, परमिएबिलिटी होती है, यहाँ पर ये जो आप लिक्विड यूज़ करते हैं ये कंडक्टिव लिक्विड होता है। कंडक्टिव लिक्विड मतलब यहाँ ऐसा लिक्विड जिसमें कि कंडक्शन पॉसिबल हो, उस लिक्विड का हम यहाँ पर अगर लेवल में कोई चेंज आ रहा है उसको मेज़र कर सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे ही क्या होगा, लिक्विड के लेवल में कोई इंक्रीमेंट आएगा तो उसकी परमिएबिलिटी चेंज होगी। अब अगर परमिएबिलिटी चेंज होगी तो इंडक्टेंस चेंज होगा, और इंडक्टेंस चेंज होगा तो इसमें ईएमएफ जो आता है, इंडक्टेंस की वजह से एक ईएमएफ जनरेट होता है, जो कि, अ, हम, अ, जो करंट इसको प्रोवाइड करते हैं, जो ईएमएफ प्रोवाइड करते हैं उसके अपोजिट होता है, तो उसकी वजह से इसके आउटपुट में चेंज आएगा। तो यहाँ पर क्या हो गया, हम लिक्विड का जो लेवल है उसको हम लोग, अ, करंट के फॉर्म में मेज़र कर सकते हैं या वोल्ट के फॉर्म में मेज़र कर सकते हैं। जिस तरह से लेवल में इंक्रीमेंट होगा या कोई वेरिएशन होगा उसके अकॉर्डिंग आपके वोल्टेज में या करंट में इंक्रीमेंट या वेरिएशन होगा। तो यहाँ पर हमने पढ़ लिया कि लिक्विड के लेवल को मेज़र करने के लिए थ्री डिफरेंट टाइप्स के मेथड को हमने पढ़ा, जैसे कि आपका हो गया रेजिस्टिव मेथड, इंडक्टिव मेथड और कैपेसिटिव मेथड। इसके बाद हम लोग पढ़ते हैं कि विस्कोसिटी को कैसे मेज़र करते हैं। विस्कोसिटी मेज़रमेंट, देखिए विस्कोसिटी होती क्या है।
जैसे कि कोई भी लिक्विड फ्लो कर रहा हो, उसकी लेयर्स के बीच जो फोर्स लगता है यही होता है विस्कस फोर्स। क्या होता है, जैसे कि ये आपकी लिक्विड है, कोई फ्लो हो रहा है लिक्विड आपका, तो लिक्विड में डिफरेंट टाइप्स की लेयर्स होती हैं। ये पहली लेयर्स हो गई, ये दूसरी लेयर हो गई, ये तीसरी लेयर हो गई, तो एक के ऊपर एक लेयर होती है। तो जैसे लेयर्स क्या होती है, लेयर्स के बीच में एक रेजिस्टिव फोर्स लगता है। ये जो रेजिस्टिव फोर्स होता है, जो रेजिस्टिव प्रॉपर्टी होती है, यही होती है विस्कोसिटी। विस्कस फोर्स को मेज़र करने के लिए यहाँ पर एक फार्मूला भी है, F equals to eta A V by D. यहाँ पर जो वी है ये फ्लो वेलोसिटी है, यहाँ पर ये आपका डी डिस्प्लेसमेंट है, ए एरिया है जिस एरिया तक आप मेज़र कर रहे हैं विस्कस फोर्स को, ये आपका विस्कस फोर्स है, और जो नीटा है ये कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी है। तो यहाँ पर विस्कोसिटी मेज़रमेंट करने के लिए यहाँ पर डिफरेंट टाइप्स के मेथड हैं, जैसे कि एक आपकी मेथड है कैपिलरी ट्यूब विस्कोमीटर। देखिए विस्कोसिटी को मेज़र करने के लिए विस्कोमीटर का यूज़ किया जाता है। Capillary tube viscometer, float and cone type viscometer, और एक आपका है फॉलिंग स्फीयर विस्कोमीटर, और उसके बाद है आपका टू, टू फ्लोट विस्कोमीटर, और उसके बाद है आपका रिहो विस्कोमीटर। तो ये कुछ डिफरेंट टाइप्स के विस्कोमीटर्स होते हैं जिनकी हेल्प से हम लोग विस्कोसिटी मेज़र करते हैं। देखिए यहाँ पर हम लोग केवल पढ़ लेते हैं float and cone type viscometer. ये क्या होता है, यहाँ पर देखिए कोन के साइज़ का ये पार्ट होता है कुछ इस तरह से। यहाँ पर जिस फ्लो का आपको, अ, विस्कस, विस्कोसिटी मेज़र करनी है, यहाँ पर इसको इंटर करते हैं। ये आपका यहाँ पर फ्लो हो रहा होता है, यहाँ पर आपका लिक्विड होता है जिसकी विस्कोसिटी को आपको मेज़र करना है, तो यहाँ पर इंटर करता है। यहाँ पर एक फ्लोट लगा होता है, तो जैसे ही इस फ्लो की विस्कोसिटी में कोई चेंज आएगा, ये जो आपका फ्लोट है ये यहाँ पर एक लिक्विड भरा होता है, उसके फ्लोट के, फ्लोट की पोजीशन में चेंज आएगा और यहाँ पर स्केल लगी होती है। तो जैसे ही आपका फ्लोट अपनी पोजीशन से चेंज होता है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर पता हो जाता है कि विस्कोसिटी किस तरह से चेंज हो रही है। तो यहाँ तक हो गया आपका कि, अ, विस्कोसिटी कैसे मेज़र करते हैं। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे कि मैकेनिकल क्वांटिटीज़ जो होती हैं उनका मेज़रमेंट कैसे करते हैं। मेज़रमेंट ऑफ मैकेनिकल quantity. देखिए मैकेनिकल क्वांटिटीज़ क्या-क्या होती हैं, जैसे कि एक आपका हो गया डिस्प्लेसमेंट हो गया, वेलोसिटी हो गई, एक्सेलरेशन है, स्पीड है, टॉर्क हो गया, या फिर कोई रोटेशनल मोशन हो रहा है तो उसकी क्या वैल्यू है, आपका प्रेशर हो गया, वैक्यूम हो गया, स्ट्रेन कितना उसमें आ रहा है, किसी अगर किसी पर कोई स्ट्रेस लग रहा है किसी बॉडी पर तो उसकी वजह से उसमें स्ट्रेन कितना है। ये जो होती हैं ये आपकी मैकेनिकल क्वांटिटीज़ होती हैं। देन इसको कैसे मेज़र करते हैं इसके लिए हम पढ़ेंगे।
देखिए लीनियर मेज़रमेंट एक होती है और एक होती है आपकी एंगुलर मेज़रमेंट। मतलब एक तो आपका लीनियर मोशन होता है और एक आपका एंगुलर मोशन होता है, रोटरी मोशन। तो लीनियर मेज़रमेंट के लिए हमने पढ़ा हुआ है डिफरेंट टाइप्स के ट्रांसड्यूसर्स को, जो कि लीनियर मेज़रमेंट को बताते हैं कि किस तरह से लीनियर मेज़रमेंट हो रहा है, कोई डिस्प्लेसमेंट किस तरह से हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट कितना हो रहा है, उसकी वैल्यू कितना है। तो लीनियर डिस्प्लेसमेंट के लिए यहाँ पर डिफरेंट टाइप्स के इंस्ट्रूमेंट्स को यूज़ किया जाता है, जैसे कि आपका स्ट्रेन गेज हो गया। स्ट्रेन भी देखिए क्या होता है, जिसी किसी की पोजीशन में जो चेंज आता है वो लीनियर होता है अगर, तो वो उस स्ट्रेन को चेक करने के लिए हम लोग स्ट्रेन गेज का यूज़ करते हैं। स्ट्रेन गेज होता है आपका पीजो इलेक्ट्रिक टाइप का जो होता है, जैसे पीजो इलेक्ट्रिक होता है ना आपका कि अगर उस पर कोई फोर्स लगाते हैं तो उसमें करंट जनरेट होता है, बिल्कुल इसी के प्रिंसिपल पर वर्क करता है, इसको हम लोग पढ़ेंगे अभी। तो स्ट्रेन गेज होता है इसको चेक करने के लिए लीनियर मेजरमेंट को। और उसके बाद डिफरेंट टाइप्स के ट्रांसड्यूसर हो गए, जैसे कि कैपेसिटिव ट्रांसड्यूसर हो गया आपका, इंडक्टिव ट्रांसड्यूसर हो गया, रेजिस्टिव ट्रांसड्यूसर हो गया, या फिर आपका कोई हो गया पीजो इलेक्ट्रिक ट्रांसड्यूसर। तो यहाँ पर ये हो गया लीनियर मेज़रमेंट करने के लिए। एंगुलर, बट अगर कोई एंगुलर मेज़रमेंट करना है, आ, हमें कोई रोटरी मोशन है उसको चेक करना है, तो उसके लिए क्या करते हैं, देखिए रोटरी मोशन के मेज़रमेंट के लिए यहाँ पर डिफरेंट टाइप्स की डिवाइसेस को यूज़ करते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम लोग यूज़ करते हैं, एक होता है आपका टैकोमीटर। टैकोमीटर भी डिफरेंट टाइप्स का होता है, मैकेनिकल टैकोमीटर होता है, इलेक्ट्रिकल टैकोमीटर होता है। तो यहाँ पर हम लोग इलेक्ट्रिकल टैकोमीटर को पढ़ेंगे। यहाँ पर क्या होता है, एक स्टेटर होता है जैसा कि आपके मोटर का कॉन्सेप्ट होता है, और एक आपका रोटर होता है। स्टेटर फिक्स होता है और रोटर जो होता है आपका मूवेबल पार्ट होता है, ये होता है रोटर। स्टेटर पर हम लोग वाइंडिंग कर देते हैं, यहाँ पर वाइंडिंग होती है स्टेटर पर आपके, और रोटर पे फिक्स्ड मैग्नेट लगे होते हैं, परमानेंट मैग्नेट। तो जैसे ही हमें कोई रोटरी मोशन मेज़र करना है, रोटरी मोशन की एंगुलर वेलोसिटी को मेज़र करना है, तो यहाँ पर करते क्या हैं, जिस भी पार्ट में रोटरी मोशन हो रहा होगा उसको हम लोग रोटर से, इसके रोटर से कनेक्ट कर देते हैं, इलेक्ट्रिकल टैकोमीटर के रोटर से कनेक्ट कर देते हैं, जिस पर कि परमानेंट मैग्नेट लगे हैं। तो जैसे ही ये परमानेंट मैग्नेट आपका मूव करता है तो उसकी वजह से यहाँ पर ये जो कॉइल्स लगी हुई हैं इसमें करंट जनरेट होता है, ईएमएफ जनरेट होता है। तो यहाँ पर जैसे ही आपका रोटरी मोशन होगा उसके अकॉर्डिंग ये आपका करंट में चेंज होगा, या ईएमएफ में कह सकते हैं चेंज होगा। तो इस तरह से आप टैकोमीटर का यूज़ करके रोटरी मोशन की मैग्नीट्यूड को, जैसे कि एंगुलर वेलोसिटी कितना है या एंगल कितना है, उसको मेज़र कर सकते हैं। तो इस तरह से होता है आपका टैकोमीटर। देखिए आपका ये टैकोमीटर के बेस्ड पर ही एक आपका एक डिवाइस होता है जिसको बोलते हैं स्ट्रोबोस्कोप।
देखिए ये क्या होता है, ये जो आपका स्ट्रोबोस्कोप होता है ये भी रोटरी मोशन को मेज़रमेंट करने के लिए यूज़ होता है। ये मैनुअली ऑपरेट कर सकते हैं आप इसको। यहाँ पर होता क्या है, एक स्ट्रोबोट्रॉन होता है, स्ट्रोबोट्रॉन जो कि फ्लैश जनरेट करता है, और ये जो फ्लैश होता है और आपको किसी एक रोटेटिंग शाफ्ट का रोटेशन मेज़र करना है तो इस फ्लैश को इस पर इंसिडेंट करते हैं। तो क्या होता है, जैसे ये आपका फ्लैश है, इसका भी कोई फ्रीक्वेंसी होगी, नेचुरल फ्रीक्वेंसी होगी, और जो आपका शाफ्ट रोटेट कर रहा है इसकी भी कोई फ्रीक्वेंसी होगी। आप यहाँ पर फ्लैश को इस शाफ्ट पर इंसिडेंट करते हैं तो आप यहाँ पर इसकी फ्रीक्वेंसी को चेंज कर सकते। तो जैसे ही आप फ्लैश को, फ्लैश की फ्रीक्वेंसी को चेंज करते हैं स्ट्रोबट्रॉन से जो निकल रही होती हैं, तो इन फ्लैश का जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी होती है और जो आपके शाफ्ट की फ्रीक्वेंसी होती है, जब ये मैच कर जाती है, इसकी वजह से रेजोनेंस अकर होता है, और इसकी वजह से जो इसका मैग्नीट्यूड होता है उसको हम लोग चेक कर लेते हैं, और उस मैग्नीट्यूड को चेक करके हम बता सकते हैं कि इसका रोटेशन का क्या मैग्नीट्यूड था। तो यहाँ पर जो आपका स्ट्रोबोस्कोप होता है ये एक तरह का इलेक्ट्रिकल टैकोमीटर होता है, जिसको कि हम लोग रोटेशन फाइंड आउट करने के लिए करने के लिए इसका यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर हमने पढ़ लिया किसी लीनियर मेज़रमेंट के लिए किस तरह से कौन से मेज़रमेंट यूज़ करते हैं, एंगुलर मेज़रमेंट के लिए क्या करते हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे प्रेशर मेज़रमेंट के बारे में। तो पहले प्रेशर के बारे में जान लेते हैं, प्रेशर होता क्या है। देखिए प्रेशर करते हैं हम एब्सोल्यूट प्रेशर और एक होता है हमारा गेज प्रेशर। देखिए एब्सोल्यूट प्रेशर क्या होता है, जब हम वैक्यूम के प्रेशर को रेफरेंस मानकर कोई प्रेशर मेज़र करते हैं तो उसको बोलते हैं एब्सोल्यूट प्रेशर, एब्सोल्यूट प्रेशर। और अगर ये आपका मान लीजिए एटमॉस्फेरिक प्रेशर है और एटमॉस्फेरिक प्रेशर को अगर हम लोग रेफरेंस मानें और उसको रेफरेंस मानकर इस बॉडी का जो हम लोग प्रेशर निकालते हैं वो होता है गेज प्रेशर। तो जो एब्सोल्यूट प्रेशर होता है आपका, ये आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर हो गया और ये हो गया आपका गेज प्रेशर। एब्सोल्यूट प्रेशर जो होता है आपका गेज प्रेशर और एटमॉस्फेरिक प्रेशर के सम के बराबर होता है। और अगर आप गेज प्रेशर देख रहे हैं तो जो आपका गेज प्रेशर होगा ये एब्सोल्यूट प्रेशर और एटमॉस्फेरिक प्रेशर के डिफरेंस के बराबर होगा। तो कुछ इस तरह से होता है प्रेशर का कॉन्सेप्ट। अब इसके बाद पढ़ लेते हैं प्रेशर को मेज़र कैसे करते हैं। देखिए प्रेशर मेज़र करने के लिए डिफरेंट टाइप्स की डिवाइसेस हैं। एक है आपकी मैकेनिकल डिवाइसेस, एक है इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस और एक है आपका इलेक्ट्रो मैकेनिकल डिवाइसेस और एक आपका होता है thermocouple vacuum gauge, thermocouple वैक्यूम गेज। देखिए देखिए जो मैकेनिकल डिवाइस होता है इसमें हम लोग मैनोमीटर का यूज़ करते हैं। मैनोमीटर क्या होता है, जिस भी लिक्विड का हमें प्रेशर मेज़र करना होता है, जैसे कि ये आप ले लीजिए कोई लिक्विड फ्लो हो रहा है, हमें इस पॉइंट पर इसका प्रेशर मेज़र करना है, तो ये एक तरह की हॉलो ट्यूब होती है जो मैनोमीटर होता है। इसके एक सिरे को हम लोग जिस पॉइंट पर प्रेशर मेज़र करना होता है उस पर अटैच कर देते हैं और यहाँ पर जिस लेवल तक यहाँ पर फ्लूइड जो होता है राइज होता है उसको नोट डाउन कर लेते हैं। और हमें फार्मूला पता है प्रेशर का रो जी एच, इसके अकॉर्डिंग हम लोग यहाँ पर एच की वैल्यू फाइंड आउट हो जाती है, इसकी वैल्यू रखकर यहाँ पर प्रेशर की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं। तो यहाँ पर जो मैनोमीटर होता है ये भी थ्री टाइप्स का होता है। एक होता है आपका सिंपल मैनोमीटर और एक होता है डिफरेंशियल मैनोमीटर और एक होता है आपका माइक्रो मैनोमीटर। इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस में क्या क्या आती हैं? इलेक्ट्रिकल डिवाइस में आपका ट्रांसड्यूसर आता है, ट्रांसड्यूसर की हेल्प से भी आप प्रेशर को मेज़र कर सकते हैं। जैसे कि आपका हो गया इंडक्टिव ट्रांसड्यूसर, कैपेसिटिव ट्रांसड्यूसर और हो गया आपका रेजिस्टिव ट्रांसड्यूसर। एलवीडीटी टाइप ट्रांसड्यूसर को भी यूज़ कर सकते हैं प्रेशर मेज़र करने के लिए और पीजो इलेक्ट्रिक ट्रांसड्यूसर भी यूज़ किया जाता है प्रेशर को मेज़र करने के लिए। इलेक्ट्रोमैकेनिकल डिवाइसेस में क्या क्या डिवाइसेस यूज़ होती हैं? यहाँ पर डिवाइसेस यूज़ की जाती है आपकी बोर्डन ट्यूब, डायाफ्राम, बेलो यूज़ किया जाता है और कैप्सूल। ये होती हैं इलेक्ट्रोमैकेनिकल डिवाइसेस। इनका यूज़ करके हम लोग प्रेशर को मेज़र करते हैं। तो ये जो डिवाइसेस होती हैं इनको बोलते हैं इलेक्ट्रोमैकेनिकल डिवाइसेस। इनको हम फोर्स समिंग डिवाइस भी बोलते हैं। ये डिफरेंट क्वांटिटीज़ को भी मेज़र कर सकती हैं, जैसे कि आपका फोर्स हो गया, डिस्प्लेसमेंट हो गया और प्रेशर तो मेज़र कर ही रही हैं। तो जो आपकी बोर्डन ट्यूब होती है देखिए कुछ इस तरह से होती है। यहाँ पर ये इसका सर्कुलर पार्ट होता है और यहाँ पर जिस भी आपको लिक्विड का प्रेशर मेज़र करना होता है इस प्रेशर को यहाँ पर इंसर्ट करते हैं और यहाँ पर एक आपकी पॉइंटर लगा होता है, पॉइंटर लगा होता है। तो देखिए जैसे ही आपका प्रेशर चेंज होगा ये पॉइंटर अपने डायरेक्शन से चेंज होगा इस तरह से। यहाँ पर पिनियन लगा होता है, तो जैसे ही आपका ये मूव करेगा तो ये पिनियन मूव करेगा और यहाँ पर स्केल्स लगी होती हैं। तो देख रहे हैं जैसे आप प्रेशर आपका चेंज होगा उसके अकॉर्डिंग आपका ये पॉइंटर चेंज होगा। पॉइंटर के अकॉर्डिंग यहाँ पर आप फाइंड आउट कर सकते हो कि आपका प्रेशर कितना है या प्रेशर में चेंज कितना आया। डायाफ्राम क्या होता है? देखिए डायाफ्राम एक सर्कुलर टाइप की डिस्क होती है कुछ इस तरह से, और यहाँ पर एक थिन डिस्क क्लैंप होती है। यहाँ पर होता क्या है देखिए ये तो एक आपकी थिन डिस्क हो जाती है। तो यहाँ पर आप इसको कुछ इस तरह से अगर देखिए यहाँ पर आपने कोई एक पतली सी डिस्क लगा रखी है और ये आपकी सॉलिड डिस्क है और यहाँ पर ये क्लैंप होती है। तो देखिए आपको जिस फ्लूइड का आपको प्रेशर चेक करना है, यहाँ से आप इंसर्ट कर रहे हैं, ये इस तरह से फ्लूइड जा रहा है और ये यहाँ पर पूरा फिल हो जाएगा और यहाँ पर कोई थिन डिस्क लगी है तो जैसे ही यहाँ पर प्रेशर बढ़ेगा, ये जो आपकी थिन डिस्क होगी इसकी पोजीशन में चेंज आएगा, ये इस तरह से जो होगी मूव होगी, डिस्प्लेस होगी अपनी पोजीशन से। तो इस तरह से प्रेशर को आप डिस्प्लेसमेंट में चेक कर सकते हैं। ये हो जाता है आपका डायफ्राम। और ये यहाँ पर भी दो टाइप का होता है, कि ये तो आपका एक फ्लैट टाइप का सरफेस था तो ये फ्लैट डायफ्राम बोलते हैं इसको, और एक आपका होता है कोरुगेटेड, कोरुगेटेड डायाफ्राम। यहाँ पर देखिए इस तरह से कुछ एक बना होता है, ये इस टाइप की आपकी डिस्क बनी होती है, इस शेप में यहाँ पर कुछ शेप कटे होते हैं, तो इसको बोलते हैं कोरुगेटेड डायाफ्राम। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग पढ़ते हैं बेलो। बेलो क्या होता है? देखिए जो बेलो होती है वो कुछ इस तरह की होती है। यहाँ पर ये एक इलास्टिक मटेरियल का होता है। यहाँ पर देखिए सब कुछ ये, ये भी जो था आपका, ये जो थिन आपकी डिस्क थी ये भी एक इलास्टिक मटेरियल का होता है। ये जो थिन स्ट्रिप थी ये भी इलास्टिक मटेरियल की थी और ये भी आपका इलास्टिक मटेरियल का होता है। जैसे ही आप यहाँ पर कोई भी प्रेशर इंसर्ट करते हैं, जो प्रेशराइज्ड फ्लूइड है, उसकी वजह से क्या होगा, ये इसकी लेंथ में इंक्रीमेंट आएगा, ये डिस्प्लेस होगा अपनी पोजीशन से और इस तरह से आप इसका प्रेशर मेज़र कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है आपका कैप्सूल। ये क्या होता है, दो डिफरेंट टाइप के डायफ्राम्स को, कोरुगेटेड डायफ्राम्स को हम इस तरह से देखिए बना देते हैं, कुछ इस तरह से, सॉरी ये कुछ इस तरह से बनेगा आपका। तो यहाँ पर हम लोग दो कोरुगेटेड डायफ्राम को अटैच कर देते हैं, क्लैंप कर देते हैं और यहाँ पर प्रेशर प्रोवाइड करते हैं, तो उसकी वजह से इसकी डिस्प्लेसमेंट आता है। तो यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट को मेज़र करके हम लोग प्रेशर की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं। तो यहाँ पर हमने पढ़ ली डिफरेंट टाइप्स की मेथड प्रेशर को मेज़र करने के लिए, जैसे कि mechanical device, electrical device, electromechanical device और एक लास्ट में आपका बचा थर्मोकपल वैक्यूम गेज। इसको भी पढ़ लेते हैं ये किस तरह से वर्क करता है। थर्मोकपल वैक्यूम गेज, इसका देखिए कॉन्सेप्ट ये है कि लो प्रेशर पर, ये लो प्रेशर को ही मेज़र करता है, जो एटमॉस्फेरिक लेवल से लो हैं उनको मेज़र करता है। इसका कॉन्सेप्ट ये होता है कि जैसे आप प्रेशर चेंज करते हैं तो जो प्रेशर होता है और जो हीट का कंडक्शन होता है, ये दोनों आपस में प्रोपोर्शनल में होते हैं। जैसे ही आप प्रेशर में चेंज करते हैं उसके अकॉर्डिंग जो हीट कंडक्शन होता है वो चेंज होता है। मतलब कोई हीट ट्रांसफ़र हो रही है इस पोजीशन से यहाँ पर, तो अगर यहाँ पर प्रेशर में कोई चेंज आ रहा है तो उसकी वजह से ये जो हीट का ट्रांसफ़र है इसमें भी चेंज आएगा। तो कुछ इस तरह के प्रिंसिपल पर वर्क करता है आपका थर्मोकपल वैक्यूम गेज। जैसा कि वर्ड है थर्मोकपल, तो यहाँ पर हम लोग थर्मोकपल का यूज़ करते हैं। थर्मोकपल क्या होता है, दो डिफरेंट टाइप्स की मटेरियल्स को यहाँ पर हम लोग यूज़ करते हैं, एक जंक्शन बनाते हैं और जब उस जंक्शन को हीट किया जाता है तो थर्मोकपल में आपके एक करंट इंड्यूस होती है और उसको मेज़र करके हम लोग प्रेशर की वैल्यू को फाइंड आउट करते हैं। तो यहाँ पर थर्मोकपल कुछ इस तरह से हो गया, ये आपका एक मटेरियल हो गया, उसकी वायर हम लोग बना देते हैं और यहाँ पर एक दूसरा मटेरियल होगा उसकी वायर बना दिए और यहाँ पर है इसका जॉइंट। तो जैसे ही जॉइंट को हम लोग हीट करेंगे तो यहाँ पर एक करंट जनरेट होगी और इसको हम लोग एमीटर के थ्रू मेज़र कर सकते हैं या फिर वोल्ट मीटर लगा के मेज़र कर सकते हैं। और ये मिली वोल्ट्स के फॉर्म में, मिली वोल्ट्स के फॉर्म में जनरेट होता है, बहुत ही लो वोल्टेज होता है। और उसके बाद क्या करते हैं, यहाँ पर एक हीटिंग एलिमेंट लगा देते हैं। और ये हीट कैसे करता है, हीट करने के लिए यहाँ पर हम लोग एक बेसिकली एक रेजिस्टेंस वायर होता है। तो जैसे ही आप यहाँ पर कोई वोल्टेज अप्लाई करेंगे, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लगा देते हैं और एक बैटरी। तो जैसे ही आप यहाँ पर वोल्टेज अप्लाई करेंगे तो ये रेजिस्टेंस, ये फिलामेंट होता है, वो ऐसे हीट होगा और जैसे ये हीट होगा ये आपका जंक्शन हीट होगा और उसकी वजह से यहाँ पर करंट जनरेट होगी। तो हमें करना क्या है, यहाँ पर इसको एक ट्यूब के फॉर्म में बना लेते हैं, ये एक ट्यूब के अंदर होता है और यहाँ से हम लोग प्रेशर इसको इंसर्ट करते हैं। तो जैसे ही यहाँ पर प्रेशर आएगा उसकी वजह से ये जो आपका टेम्परेचर चेंज हो रहा है, इसका जो यहाँ पर हीट का कंडक्शन हो रहा है उसमें कुछ चेंज आएगा और उसकी वजह से आप प्रेशर को मेज़र कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर जिस प्रेशर को आप मेज़र करते हैं वो लो प्रेशर होता है, तो प्रेशर का डायरेक्शन आप कुछ इस तरह से भी दिखा सकते हैं। तो इस कंडीशन में आप यहाँ पर थर्मोकपल वैक्यूम गेज का यूज़ करते हैं और इस तरह से आप प्रेशर को मेज़र कर सकते हैं। तो ये तो हो गया आपका कि प्रेशर को कैसे मेज़र करते हैं। इसके बाद पढ़ते हैं स्ट्रेन को कैसे मेज़र करते हैं। उसके लिए हम लोग पढ़ेंगे स्ट्रेन गेज को और लोड, लोड सेल को पढ़ेंगे। तो यहाँ पर पढ़ते हैं पहले स्ट्रेन को कैसे मेज़र करते हैं। स्ट्रेन मेज़रमेंट, देखिए स्ट्रेन आता कैसे है। जब भी आप कोई स्ट्रेस लगाते हैं तो उसके डायमेंशन में कोई भी बॉडी के जिस पे आप स्ट्रेस अप्लाई कर रहे हैं उसके डायमेंशन में कुछ चेंज आता है तो वही स्ट्रेन होता है। स्ट्रेन को मेज़र करने के लिए यहाँ पर स्ट्रेन गेज यूज़ करते हैं। ये देखिए किस तरह का होता है, ये पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पे काम करता है। जैसे कि पीजो इलेक्ट्रिक कोई मटेरियल होता है, जैसे ही आप इसके ऊपर कोई प्रेशर अप्लाई करते हैं, कोई स्ट्रेस अप्लाई करते हैं, तो उसकी वजह से इसमें एक करंट जनरेट होता है और उसको मेज़र करके हम लोग जो यहाँ पर स्ट्रेस अप्लाई हो रहा है उसको मेज़र कर सकते हैं, जो स्ट्रेन आ रहा है उसको मेज़र कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम कोई फोर्स अप्लाई करते हैं और यहाँ पर दो इलेक्ट्रोड्स लगा देते हैं और यहाँ पर इसको कनेक्ट कर देते हैं एम्पियर से, सॉरी एमीटर से या वोल्ट मीटर से। उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर आप कि करंट में जो वेरिएशन होगा उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर लगने वाले स्ट्रेस को बता सकते हो, स्ट्रेन को बता सकते हो। तो कुछ इस तरह का होता है आपका स्ट्रेन गेज।
इसके बाद देखिए पढ़ते हैं लोड सेल। लोड सेल में देखिए दो ही पार्ट होते हैं, एक आपका होता है स्ट्रेन गेज, इसके कंपोनेंट्स ये जो होते हैं, ये होता है एक तो होता है आपका स्ट्रेन गेज और एक होता है आपका व्हीट स्टोन ब्रिज। इन्हीं दोनों के प्रिंसिपल्स को यूज़ करके हम लोग लोड सेल बनाते हैं। लोड सेल करता क्या है, आपके प्रेशर को मेज़र कर सकता है, फोर्स को मेज़र कर सकता है, और फोर्स में जैसे आपका कोई टेंसाइल फोर्स है, कंप्रेसिव फोर्स है, उसको मेज़र कर सकता है, और वेट को मेज़र कर सकते हैं, और इन सभी को जो मेज़र करके ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट करता है। क्या होता है, जैसे ही आप कोई फोर्स अप्लाई करते हैं तो उसकी वजह से यहाँ पर देख रहे हैं आप कि यहाँ पर करंट जनरेट होता है। तो हम क्या करते हैं, डिफरेंट टाइप्स के स्ट्रेन गेज को, एक स्ट्रेन गेज हमने ये लिया, एक स्ट्रेन गेज ये लिया और एक स्ट्रेन गेज ये लिया। तो क्या होता है, जैसे स्ट्रेन गेज है इसका कुछ रेजिस्टेंस भी होगा, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर इसको व्हीट स्टोन ब्रिज के फॉर्म में बना लेते हैं कुछ इस तरह से, और इसको एक बैटरी से कनेक्ट कर देते हैं और यहाँ पर एक गैल्वेनोमीटर लगा होता है। जैसे ही क्या होता है, प्रेशर में चेंज आता है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर ये जो आपका स्ट्रेन गेज होगा उसकी, उसके आउटपुट में चेंज आएगा। और जैसे ही यहाँ पर कोई भी चेंज आता है, किसी भी रेजिस्टेंस की कोई वैल्यू चेंज होती है, तो यहाँ पर गैल्वेनोमीटर में रीडिंग शो होती है। तो इस तरह से काम करता है आपका लोड सेल। ये डिफरेंट टाइप्स की आपकी मैकेनिकल क्वांटिटीज़ को इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट करता है और इस तरह से आप मेज़रमेंट कर सकते हैं डिफरेंट टाइप्स की मैकेनिकल क्वांटिटीज़ का। अब इसके बाद देखिए दो तरह की डिवाइसेस और बचती हैं, एक होता है आपका इलेक्ट्रॉनिक काउंटर और एक आपका होता है वाइब्रेशन रीड्स। देखिए इलेक्ट्रॉनिक काउंटर क्या करता है, ये जो डिफरेंट टाइप्स की आपकी क्वांटिटीज़ होती हैं, जैसे कि फ्रीक्वेंसी हो गया, नंबर ऑफ़ साइकिल्स हैं, कोई जैसे वेव्स बन रही हैं उसके लिए, और पल्सेस क्या है पर सेकेंड में, उनको ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट करता है। तो ये कुछ इस तरह से होता है आपका इलेक्ट्रॉनिक काउंटर। अब वाइब्रेशन रीड के बारे में पढ़ लेते हैं। ये क्या होता है, ये देखिए वाइब्रेशन को मेज़रमेंट करता है, वाइब्रेशन का मेज़रमेंट करता है। जैसे यहाँ पर आपकी कोई वाइब्रेटिंग बॉडी है, किसी भी मशीन में देखिए कोई भी पार्ट होता है तो उसमें थोड़ा बहुत वाइब्रेशन होता ही है, तो उसको चेक करने के लिए यहाँ पर वाइब्रेशन रीड का यूज़ किया जाता है। ये है कोई आपकी वाइब्रेटिंग बॉडी। देखिए रीड क्या होती है, ये एक रॉड के फॉर्म का होता है और, और इसको हम लोग कैंटिलीवर बीम के टाइप का बना देते हैं, यहाँ से अटैच कर देते हैं डिफरेंट टाइप्स की रॉड्स को। यहाँ पर आप देखिए ये रॉड्स लगा दी हमने और ये जो हो जाते हैं आपकी एक कैंटिलीवर रॉड की तरह वर्क करती हैं और इसके एक सिरे पर डिफरेंट इसका फ्री एंड होता है, यहाँ पर मास रखे होते हैं। यहाँ पर जो मास होता है बहुत ही स्मॉल quantity का होता है। तो जैसे ही हम यहाँ पर मास को चेंज करेंगे, इन सभी की नेचुरल फ्रीक्वेंसी हम चेंज कर सकते हैं। किसी भी वन रॉड की नेचुरल फ्रीक्वेंसी हमें चेंज करनी है तो यहाँ पर मास को चेंज करके उसकी नेचुरल फ्रीक्वेंसी को घटा बढ़ा सकते हैं, उसमें वेरिएशन कर सकते हैं। तो जैसे कोई आपकी वाइब्रेटिंग बॉडी होगी उसकी कोई फ्रीक्वेंसी होगी, और जो आपके ये रॉड्स लगे हुए हैं इन रॉड्स की भी एक नेचुरल फ्रीक्वेंसी होगी। तो जिस भी रॉड की नेचुरल फ्रीक्वेंसी इसकी फ्रीक्वेंसी से मैच कर जाती है तो रेजोनेंस अकर होता है, और उसके बाद रेजोनेंस के बाद यहाँ पर एक हाई एम्पलीट्यूड की फ्रीक्वेंसी जनरेट होती है, उसको मेज़र करके हम लोग इसका वाइब्रेशन बताते हैं कि इसका वाइब्रेशन क्या होगा। तो कुछ इस तरह से वर्क करता है आपका वाइब्रेशन रीड। तो आज के वीडियो में हमने डिफरेंट टाइप्स के मेजरिंग quantity को कैसे मेज़र करते हैं उसको हमने पढ़ा। जैसे कि कोई फिजिकल quantity होती है उसको कैसे मेज़र करते हैं, लेंथ हो गया, हाइट हो गया, डेप्थ हो गया, जो कि नॉर्मली हम लोग, अ, वर्नियर कैलिपर या आपका माइक्रोमीटर होता है उससे यूज़ करते हैं। और फिर एंगल मेज़रमेंट कैसे करते हैं, टेपर मेज़रमेंट हो गया, गियर मेज़रमेंट हो गया, थ्रेड मेज़रमेंट हो गया, इन सभी को हमने पढ़ा किस तरह से मेज़र करते हैं। लिक्विड लेवल को कैसे मेज़र करते हैं, अ, डिफरेंट टाइप्स की मेथड थी हमारे पास, inductive method, capacitive method, resistive method. और विस्कोसिटी को कैसे मेज़र करते हैं, उनके डिफरेंट टाइप्स के मेथड्स को हमने देखा। फिर उसके बाद हमने पढ़ा कि मैकेनिकल क्वांटिटीज़ जो होती हैं, जैसे कि आपका डिस्प्लेसमेंट हो गया, वेलोसिटी है, एक्सेलरेशन है, स्पीड है, टॉर्क है, उन सबको कैसे मेज़र करते हैं। उसमें हमने टैकोमीटर के बारे में पढ़ा, स्ट्रेबोस्कोप के बारे में पढ़ा, और उसके बाद हमने पढ़ा प्रेशर को कैसे मेज़र करते हैं, स्ट्रेन गेज हमने पढ़ा, लोड सेल्स पढ़ा, और इसके बाद हमने पढ़ा कि इलेक्ट्रिकल काउंटर्स क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक काउंटर्स क्या होते हैं, और वाइब्रेटिंग रीड क्या होती है। Then आज का ये वीडियो यहाँ पर एंड करते हैं, और इसके नेक्स्ट वीडियोज़ में हम लोग मेट्रोलॉजी के किसी नेक्स्ट टॉपिक को पढ़ेंगे।